आज हम बनाएंगे बहुत ही चटपटे स्वादिष्ट राजस्थानी आलू के कोफ्ते। इस कोफ्ते को बनाने की विधि बहुत ही आसान है और झटपट ये बन जाते हैं। खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले हम आलू का मसाला बनाकर तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने लगभग साढ़े चार सौ ग्राम उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को छीलकर उन्हें मैश करके तैयार कर लेंगे। अब हम एक कढ़ाई लेंगे जिसमें मैं दो टेबलस्पून तेल डाल रही हूँ। तेल बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है। तेल के गर्म हो जाने पर इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा, एक छोटा चम्मच दरदरा किया हुआ साबुत धनिया और साथ ही इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच सौंफ, इसे भी मैंने दरदरा कर लिया था, और आधा छोटा चम्मच राई, साथ ही इसमें वन फोर्थ चम्मच हींग डाल देंगे। अभी लो फ्लेम पर कुछ सेकंड के लिए इन्हें फ्राई कर लेंगे। और अब हमने यहाँ पर दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च ली है और एक इंच अदरक के टुकड़े को मैंने कद्दूकस करके लिया है। इसमें मैं लहसुन प्याज नहीं डाल रही हूँ। आप चाहें तो इस टाइम चार से पाँच कली लहसुन भी कट करके डाल सकते हो। बीस पच्चीस सेकेंड के लिए इन्हें फ्राई करेंगे। अब हमने यहाँ वन फोर्थ कप के करीब काजू लिए हैं, जिसे मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिया है, और दो टेबलस्पून किशमिश ली है। इसका मसाला जैसे हम शाही समोसे बनाते हैं बिल्कुल वैसा ही बनता है। काजू किशमिश को एक दो मिनट के लिए भून लेंगे। ये देखिए काजू और किशमिश फ्राई हो गए हैं। अब हमने यहाँ पर लगभग आधा कप मटर लिए हैं। मटर उबले हुए हैं तो आप फ्रोज़न मटर भी यूज़ कर सकते हो और मटर अगर फ्रेश ले तो उन्हें उबाल कर डालें। मटर डालने के बाद इसे हम दो मिनट के लिए और पका लेंगे। मटर को भी हमने दो मिनट के लिए पका लिया है। अब हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर लिया है, एक छोटा चम्मच ही हमने यहाँ गरम मसाला और एक छोटा चम्मच आमचूर का पाउडर लिया है। इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कीजिए। गैस का फ्लेम लो रखिएगा। मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं और अब हम इसमें उबले और मैश किए हुए आलू डाल देते हैं। साथ ही मैं नमक डाल देती हूँ। लगभग एक छोटा चम्मच मैंने नमक डाला है। अब हम आलू को अच्छे से मिक्स करेंगे मसाले के साथ। आलू को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। इस वक्त आप टेस्ट करके देख लीजिए, यदि नमक और खट्टापन कुछ भी कम लगे तो और डाल दीजिएगा। मुझे इसमें खट्टापन कम लगा तो मैंने यहाँ आधा चम्मच आमचूर का पाउडर और डाल दिया है। नमक बिल्कुल बराबर है। अच्छे से मिक्स कर दीजिए। आलू का मसाला तैयार है। अब हम इस पर बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, मिक्स कर लेंगे।
गैस का फ्लेम हमने अब बंद कर दिया है। इसे हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तब तक हम बेसन का घोल बनाकर तैयार करेंगे। यहाँ हमने दो कप बेसन लिया है। इसमें हम वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा छोटा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने नमक लिया है। आधा छोटा चम्मच अजवाइन को हाथों से क्रश करके डाल दीजिए। मसालों को बेसन में अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका घोल बनाकर तैयार करेंगे। हमें ना तो बहुत गाढ़ा और ना बहुत पतला घोल बनाना है। तो पहले हम इसे फेंट कर इसके लम्स निकाल लेते हैं। ये देखिए, ये बिल्कुल स्मूथ हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी और डाल देते हैं। तो ये देखिए, हमने इसका घोल बनाकर तैयार कर लिया है। इसी तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। ये देखिए, बस इसी तरह का हमें घोल तैयार करना है। और एक कप में से लगभग डेढ़ टेबलस्पून पानी हमारा बच गया है। इसे 10 मिनट के लिए रख देते हैं। और इधर हमारा मसाला भी ठंडा हो गया है, तो हम इसके छोटे-छोटे बॉल्स बनाकर तैयार कर लेते हैं। आपको जितने छोटे बड़े कोफ्ते चाहिए उस हिसाब से आप इसके बॉल्स बना लीजिए। ये देखिए, इसी तरह हम सारे आलू के मसाले के बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। इधर हमें बैटर को रखे हुए भी 10 मिनट हो गए हैं। अब हम बैटर में दो पिंच मीठा सोडा या जिसे हम बेकिंग सोडा भी कहते हैं ऐड कर देंगे। दो कप में मैंने दो पिंच मीठा सोडा इस्तेमाल किया है। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। इधर हमने तेल भी गर्म होने के लिए रखा हुआ था, तो हम ये आलू के बॉल्स बेसन के घोल में डाल देंगे। चार से पाँच बॉल्स डाल दीजिए और इन्हें अच्छे से बेसन में कोट कीजिए। ये देखिए, चम्मच की सहायता से आसानी से हो जाता है। और एक एक करके ये कोफ्ते तेल में डाल दीजिए। तेल मीडियम गरम होना चाहिए और गैस का फ्लेम भी मीडियम रखिएगा, जिससे कोफ्ते तेल में डालते ही एकदम से ब्राउन नहीं होंगे। ये देखिए, एक एक करके हमने सारे कोफ्ते डाल दिए हैं। आपसे जितने हैंडल हो उतने कोफ्ते डाल दीजिए। एक बार में मैंने छः कोफ्ते डाले हैं। गैस का फ्लेम पूरे टाइम मीडियम रखना है। इन कोफ्तों को मीडियम फ्लेम पर हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो आप इस तरह से पलटते हुए फ्राई कर लीजिए। साइड में थोड़ा सा बेसन जो निकल गया है उसे हम हटा देते हैं। ये भी खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं, एकदम क्रंची होते हैं। तो ये देखिए, हमारे कोफ्ते हल्के गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, तो हम इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम सारे कोफ्ते बनाकर तैयार करेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है, बहुत ही टेस्टी कोफ्ते बनकर तैयार हुए हैं। इसी तरह से हमने इन कोफ्तों का दूसरा बैच भी तैयार कर लिया था।
और अब हम बनाएंगे इसके लिए मिर्ची। मैंने यहाँ पर चार मिर्च ली है, बीच में से इन्हें स्लिट कर लिया है। तो अब हम इन्हें भी फ्राई करके डाल देते हैं। इन कोफ्तों के साथ मिर्ची बहुत ही बढ़िया लगती है। इन कोफ्तों को आप हरे धनिए की चटनी और टोमेटो केचप के साथ सर्व कीजिए। ये देखिए बहुत ही बढ़िया हमारे कोफ्ते बने हैं। राजस्थानी शादियों में अक्सर ये कोफ्ते बनाए जाते हैं। बारिश के मौसम में इस तरह के गर्मा-गर्म कोफ्ते एक बार बनाना तो बनता है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।